तो मोस्टली जो बिगनर्स डीजे होते हैं उनको लगता है कि जब वो बीट मैच करके ट्रैक चेंज करते हैं तो इसका मतलब उन्होंने ट्रैक को मिक्स कर लिया। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जो बीट मैचिंग होता है और जो mixing होता है ये दोनों बहुत ही अलग है एक दूसरे से। So hello welcome back to my channel mix with DJ Kevin. और जैसे कि मैंने कहा था कि आज हम बात करने वाले हैं mixing के बारे में जो हम डीजेइंग में यूज़ करते हैं। जैसे कि बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि बीट मैचिंग करने से आप ट्रैक को मिक्स कर सकते हैं, लेकिन बीट मैचिंग और mixing ये दोनों अलग अलग कॉन्सेप्ट है। बीट मैचिंग में बेसिकली हम क्या करते हैं, हम दो ट्रैक के बीट्स को मैच करते हैं, लेकिन प्रॉपरली मिक्स करना, ब्लेंड करना, एक ट्रैक के साथ दूसरे ट्रैक को मिक्स करना, उसको ईजीली ट्रांजिशन करना eq यूज़ करके, उसको हम mixing कहते हैं। जैसे कि मैंने कहा आपसे, mixing करने के लिए आपको eq की जो टेक्निक है वो आना बहुत ज़रूरी है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि mixing क्या होती है, प्लस EQ किस तरह से यूज़ किया जाता है, EQ का क्या काम होता है और EQ यूज़ करके आप किस तरह से ट्रैक को ईजिली और स्मूथली मिक्स कर सकते हैं। तो चलिए let's jump to the video.
Moving like the speed of sound.
तो चलिए हम बात करते हैं हमारे इक्वलाइज़र की और उसको हम कैसे यूज़ करते हैं और इसका क्या काम एग्जैक्टली होता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, आप कोई भी डीजे कंट्रोलर हो या फिर कोई भी mixer ले लो, प्रोफेशनल mixer ले लो, आप में आपको हर इसमें आपको ये जो इक्वलाइज़र है, आपको हर कंट्रोलर, हर mixer, हर सीडीजेस, जो भी प्लेयर आप कनेक्ट करते हो उसमें आपको ये mixer जो है, ये जो पार्ट है mixer का, जो इक्वलाइज़र है, वो आपको हर mixer में देखने को मिलेगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। जैसे कि हम सभी को पता है कि ये जो चैनल है, ये जो mixer eq का चैनल है वो इसको कंट्रोल करता है और ये जो इसको कंट्रोल करता है। उसी तरह से अगर चार डेक होगा तो आपको चार mixer, चार eq देखने को मिलते हैं चार चैनल के। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो ये ट्रिम चैनल है। जैसे कि आप सभी को पता है, ट्रिम का मतलब है ये जो ओवरऑल जो फ्रिक्वेंसी है यहाँ पर, ये इसको कंट्रोल करता है। मतलब अगर आप इसका वॉल्यूम बढ़ाते हो तो ये इसका भी बढ़ेगा, इसका भी बढ़ेगा, इसका भी बढ़ेगा, ये तीनों का साथ में बढ़ेगा। और इसको हम ज़्यादा छेड़ते नहीं हैं और इसको हम ऐसे ग्यारह बजे के आसपास या बारह बजे के आसपास, बारह मतलब ऐसे सीधा या फिर इस तरह से थोड़ा सा इसको हम कम रखते हैं, इसको ज़्यादा हम छेड़ते नहीं, क्योंकि ये ओवरऑल जो सॉन्ग का जो वॉल्यूम है उसको ओवरऑल कंट्रोल करता है। अभी हम बात करते हैं कि इक्वलाइज़र ये एग्जैक्टली करता क्या है और इसका काम क्या है। जैसे कि कोई भी एक सॉन्ग बनता है तो वो तीन फ्रिक्वेंसी में बटा हुआ होता है, जैसे कि हाइज होता है, मिड्स होता है और लोज होता है। तो ये तीनों फ्रिक्वेंसी को मिला के एक सॉन्ग बनता है। तो उसी तरह से अगर मैं कोई भी एक फ्रिक्वेंसी काटूं तो ऐसा लगेगा कि सॉन्ग का सॉन्ग मतलब मुझे इनकम्प्लीट सुनाई देगा, मतलब ऐसा लगेगा कि सॉन्ग में मज़ा नहीं आ रहा है। इसमें से मैं कोई भी एक फ्रिक्वेंसी अगर मैं कट कर दूँ, कम कर दूँ, तो पूरा सॉन्ग का जान निकल जाएगा, मज़ा नहीं आएगा सुनने के लिए, क्योंकि वो जो सॉन्ग बनता है वो तीनों तीनों एलिमेंट्स को मिला के एक सॉन्ग बनता है। तो इसमें से अगर मैं कोई भी एक चीज़ को काटूंगा तो सॉन्ग में बहुत डिफरेंस आ जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर आप घर पे करेंगे, स्पीकर्स पे, होम थिएटर में आप करेंगे तो आपको बहुत माइनर या फिर आपको डिफरेंस पता चलेगा, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं पता चलेगा। लेकिन जैसे मैं सभी को कहता हूँ कि जब आप बड़े स्पीकर्स पे प्ले करते हो, बड़े-बड़े चार चार आठ आठ स्पीकर पे प्ले करते हो, तब आप ये छोटे से भी इस, इस तरह से छोटा सा भी माइनर भी आप चेंजेस करेंगे ना, तो आपको पूरे स्पीकर्स पे और लोगों को बहुत जल्दी सुनाई देगा और बहुत जल्दी समझ में आएगा कि क्या हो रहा है। तो इसीलिए आप जो भी चीज़ जब बड़े स्पीकर में करते हो तो आपको बहुत ध्यान से करना होता है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर अभी कुछ कर दिखाता हूँ प्ले करके, और हर एक चीज़ का एक फ्रीक्वेंसी को मैं कट करके दिखाता हूँ तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा। जैसे मैंने कहा था कि ये जो फ्रीक्वेंसी होता है ये पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी का वॉल्यूम को कंट्रोल करता है। अगर मैं इसको कम करूँगा तो कम हो जाएगा, सिर्फ हाइस कम होगा, बढ़ाऊंगा तो इसका हाइस बढ़ जाएगा। उसी तरह से ये जो वॉल्यूम्स है फ्रीक्वेंसी के वॉल्यूम्स को कंट्रोल करता है। अभी हम लोग उसको प्ले करते हैं और सुनते हैं। जब मैं हाइस कट करता हूँ तो आप देख सकते हो जो टॉप एंड है, जो छक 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 बज रहा है, वो कम्प्लीटली गायब हो चुका है, सॉन्ग डेड लग रहा है। अभी देखिए मज़ा आ रहा है। अभी हम मिड्स कट करते हैं, अभी हम मिड्स खोलते हैं, अभी लोस को काटते हैं, लोस बढ़ाते हैं। तो आपने देखा कि इसमें से मैं एक फ्रीक्वेंसी काट रहा हूँ तो सॉन्ग में बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ रहा है, बहुत ज़्यादा फ़र्क जो है वो पता चल रहा है। तो बेसिकली जो हाइज होता है उसमें वो जैसे मैंने कहा छक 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 बज रहा है, जो पतला साउंड होता है, हाई हेड्स होते हैं, छोटे मोटे एलिमेंट्स होते हैं सॉन्ग के, वो यहाँ पर बैठते हैं हाइज में। मिड्स में आपका जो वोकल्स होता है, आपका जो पियानो होता है, गिटार होता है, वो सारे यहाँ पर बैठते हैं। और लोज जो सबसे पावरफुल एलिमेंट पूरे सॉन्ग में होता है, जैसे हम सब डीजे से हमको पता है कि जो बेस होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है सॉन्ग में, वो यहाँ पर बैठता है। तो बोलने का मेरा पॉइंट ये है कि इसमें से अगर आप कोई भी एलिमेंट को कम कर देंगे, यहाँ से कुछ भी आप कट करेंगे तो क्या होगा, सॉन्ग डेड हो जाएगा। तो इस चीज़ को बहुत ध्यान से और बहुत सोच समझ के आपको यूज़ करना होता है। इसीलिए जब भी आप ट्रैक देखेंगे तो मोस्टली सारे जो भी डीजेस प्ले करते हैं ये इस तरह से ही यहाँ पर सेंटर में ही होता है, या फिर आप थोड़ा सा आपको कम देखेंगे। एक प्रो टिप मैं आपको देना चाहूँगा कि आप कभी भी eq यूज़ करते तो आपको वॉल्यूम कभी भी बढ़ाना नहीं है, आपको चाहिए तो आप उसको कम कर सकते हो, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिए कि आपको कोई भी जो फ्रिक्वेंसी है इसको 12 से ऊपर लेके जाना नहीं है, क्योंकि आपका सॉन्ग जो है वो डिस्टॉर्ट होने लगेगा, आपका जो फ्रिक्वेंसी है वो डिस्टॉर्ट होने लगेगा। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको कम करना है, आप कम कर सकते हो, लेकिन आप इसको बढ़ा नहीं सकते। आप बढ़ा रहे हो तो इसका मतलब आप गलत कर रहे हो। ये चीज़ आप एक टिप दे रहा हूँ मैं आपको, ये ध्यान रखिए।
अभी चलिए EQ तो समझ में आ गया, मैं eq क्यों काटूँ, मैं इसको क्यों काटूँ, लेकिन जब गाना बज रहा है, मैं ट्रैक प्ले कर रहा हूँ, ये ट्रैक बज रहा है, तो मैं इसको ऊपर करूँगा, इसको नीचे करूँगा, इसको तो मैं छेड़ूंगा ही नहीं, तो इसके साथ मैं क्यों छेड़छाड़ करूँ, ये तो चल रहा है, अच्छे से चल रहा है, मेरा ट्रैक बज रहा है, मैं इसको ऊपर कर रहा हूँ, इसको नीचे कर रहा हूँ, तो इसको मैं क्यों छेड़ूँ, इसको क्यों दिया गया है एग्जैक्टली। तो यहाँ पर आपका आता है mixing का पार्ट। अभी मैं एग्जैक्टली आपको बताना चाहता हूँ कि एग्जैक्टली जब आप ट्रैक प्ले करते हो तो होता क्या है। डिफरेंस देखिए, आप जब घर में प्ले कर रहे हो तो आपको इतना डिफरेंस नहीं पता चलेगा, लेकिन यही चीज़ जब आप बड़े स्पीकर में प्ले करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल, जब मैं कोई भी ट्रैक प्ले करता हूँ, जब मैं ये फेडर ऊपर कर रहा हूँ, तो हम सभी को पता है कि आप जब ट्रैक प्ले करते हो तो आप फुल वॉल्यूम में प्ले करते हो। आप जो एम्पलीफायर आपने लगा के रखा है वो भी फुल वॉल्यूम में है, फुल पावर में बज रहा है, फुल वॉल्यूम में बज रहा है, सब कुछ सही चल रहा है। लेकिन जब आप नेक्स्ट ट्रैक प्ले करो, जैसे कि इस इसको आप जब प्ले कर रहे हो, ये ट्रैक को जब आप प्ले कर रहे हो, तो ये भी वॉल्यूम जब आप ऊपर करेंगे तो ये भी तो सेम ही वॉल्यूम होगा ना, इसका वॉल्यूम तो कम नहीं होगा। जब इसका जब आप ये ट्रैक प्ले करेंगे तो इसका भी वॉल्यूम फुल वॉल्यूम में होगा, फुल पावर में होगा। जब आप इसको ऊपर करेंगे तो एग्जैक्टली क्या है, यहाँ पर क्या हो रहा है, आपका पावर दोनों डबल हो रहा है। ये भी फुल वॉल्यूम में बज रहा है, ये भी फुल वॉल्यूम में बज रहा है, क्योंकि आप जब दोनों पर करेंगे तो दोनों फुल वॉल्यूम में बज रहा है। इससे क्या होगा, आपका जो स्पीकर है वो फटने लगेगा, वो फटने लगेगा, आपका एम्पलीफायर है वो क्लिप होने लगेगा, क्योंकि आप डबल पावर कर रहे हो। यहाँ पर सिंगल पावर आपका चल रहा है, लेकिन जब आप फेडर ऊपर कर रहे हो तो आपका डबल पावर चल रहा है। आपका जो फ्रीक्वेंसी, अभी ये फ्रीक्वेंसी, ये फ्रीक्वेंसी आप देख सकते हो कि ये भी बारह बजे, ये भी बारह बजे, सेंटर में है, सेंटर में, ये सारी चीज़ें एक दूसरे के साथ में क्लैश करने लगेंगे, फटने लगेगा, वो फर फर का आवाज़ आने लगेगा। जब आप पर्टिकुलर कितने भी सेकंड्स के लिए आप जब फेडर ऊपर कर रहे हो इस तरह से, तो भी ये पाँच छः सेकंड्स के लिए आप जो ऊपर कर रहे हो तो पाँच छः सेकंड, सात आठ सेकंड्स के लिए भी आपका स्पीकर फटने लगेगा। सुनने वाले को बहुत ख़राब लगेगा और आप ट्रैक चेंज कर रहे हो वो भी पता चलेगा कि आप ट्रैक चेंज कर रहे हो और बहुत अनप्रोफेशनल लगेगा कि ये कैसे चेंज कर रहा है, स्पीकर फट रहा है, सब कुछ फट रहा है, मज़ा नहीं आ रहा है सुनने के लिए। तो वो कानों पे लगता है लोगों के और वो मज़ा नहीं आता। फिर मोस्टली जो है डांस फ्लोर मोस्टली छोड़ के चले जाते हैं, क्योंकि आप सिर्फ फेड इन फेड आउट करें, तो इसको हम mixing नहीं कहते। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि एग्जैक्टली आपको मिक्स कैसे करना है और उसका टिप, उसका राज क्या है। जब आप कोई भी ट्रैक प्ले करते हो, ठीक है, आप ट्रैक जो भी प्ले करते हो तो आप देख सकते हो इसकी फ्रीक्वेंसी यहाँ पर नॉर्मल है। जब आप नेक्स्ट ट्रैक प्ले कर रहे हो तो आपको ध्यान रखना है कि आप जो नेक्स्ट ट्रैक प्ले कर रहे हो, एक बार आपने सुन लिया, सेट कर लिया, सब कुछ हो गया, आपको उसके फ्रीक्वेंसी को थोड़ा-थोड़ा कम रखना है। यहाँ पर इस तरह से आप चाहिए तो बेस को नाइन ओ क्लॉक, नौ बजे के आसपास इस तरह से आप रख सकते हो और हाइजर इसको थोड़ा सा कम कर सकते हो।
तो यहाँ पर क्या होगा, जब मैं वॉल्यूम फेडर ऊपर करूँगा तो मेरा इसका मैंने वॉल्यूम सारे फ्रीक्वेंसी का वॉल्यूम मैंने कम करके रखा हुआ है, तो मेरा साउंड जो है वो क्लैश नहीं होगा यहाँ पर जब मैं फेडर ऊपर करूँगा। लेकिन उसके साथ में मुझे क्या करना है, जब मैं फेडर ऊपर करूँगा तो मुझे जब मैं इसको कम करूँगा तो मैं इसको बढ़ाऊँगा धीरे धीरे, इसको कम करूँगा और इसको बढ़ाऊँगा धीरे धीरे इस तरह से, इसको कम करूँगा और इसको बढ़ाऊँगा धीरे धीरे। तो इस तरह से क्या हो रहा है कि मेरा जो फ्रीक्वेंसी है वो क्लैश नहीं हो रहा है। इसकी जगह पे मैंने इसको बढ़ाया, इसकी जगह पे इसको बढ़ाया, इसकी जगह पे इसको बढ़ाया। तो इससे क्या हो रहा है कि मेरा साउंड क्लैश नहीं हो रहा है, मेरी फ्रीक्वेंसी जो है वो क्लैश नहीं हो रही है। अगर ये दोनों ऐसे रहेंगे तो ये दोनों एक दूसरे के साथ में जो फ्रीक्वेंसी है वो टकराने लगेगी। तो जब मैं इसको कम कर रहा हूँ, जब मैं इसको कम रखा है, जब मैं इसको बढ़ाना चाहता हूँ तो मैं इसको कम करूँगा ऐसे और इसको धीरे धीरे बढ़ाते जाऊँगा ऐसे, देख सकते हो आप। तो इससे क्या हो रहा है कि मैं फ्रीक्वेंसी क्लैश नहीं कर रहा हूँ, ना मैं लोस को क्लैश कर रहा हूँ, और मेरा ट्रांजेक्शन है वो बहुत स्मूथ और बहुत अच्छे से हो जाएगा। मैं आपको एक बार यहाँ पर करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हो दोनों फेडर ऊपर है, लेकिन इसका वॉल्यूम बच रहा है, इसका वॉल्यूम बहुत कम हो गया है। फेडर दोनों ऊपर है। आपने देखा कि मेरा दोनों फेडर ऊपर था, फिर भी इसका वॉल्यूम ज़्यादा सुनाई दे रहा है, इसका वॉल्यूम बिल्कुल ही डाउन हो गया। फिर भी मेरा फेडर ऊपर है, फिर भी इसका वॉल्यूम मेरा कम हो गया, क्योंकि मैंने इसके फ्रीक्वेंसी को कम कर दिया तो सॉन्ग का वॉल्यूम मैंने आधे से ज़्यादा पूरा ख़त्म कर दिया। फिर आप धीरे धीरे ट्रैक को नीचे ले सकते हो, कितना स्मूथली ट्रांजेक्शन हो गया। अभी यही चीज़ मैं अगर दोनों साथ में करूँ तो आप देखिए कितना डिफरेंस आएगा, साउंड जो है वो फटने लगेगा। शायद आपको इसमें यहाँ पर इतना क्लियर समझ में नहीं आएगा, लेकिन वही चीज़ मैं कह रहा हूँ कि आप जब बड़े स्पीकर पे करेंगे तो आपको ज़्यादा फटा हुआ साउंड सुनाई देगा। लेकिन पहले के मुकाबले में जो हमने पहले मिक्स किया था और इस ट्रैक को आप, आप सुन के देखिए कि आपको कितना डिफरेंस सुनाई दे रहा है।
तो आपको पता चला होगा, आपको शायद आप हेडफोन डालेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो बेस है वो दोनों फट रहा है, जो हाई एंड है, जो लो एंड है, वो एक दूसरे के साथ में टकरा रहा है, वो स्मूथ mixing नहीं हो रहा है, वो ट्रैक जो है दोनों ब्लेंड नहीं हो रहा है, मज़ा नहीं आ रहा है सुनने के लिए। जब आप प्ले प्ले करेंगे तो आपको वो सुनने में मज़ा नहीं आएगा। लेकिन वही चीज़ जब आप eq के साथ में करेंगे तो आपका ट्रैक है वो क्लिप नहीं होगा, आपका एम्पलीफायर क्लिक नहीं होगा और आपका जो ट्रांजेक्शन है वो यहाँ से वहाँ बहुत ही स्मूथली हो जाएगा। तो मैं अभी आपको कुछ टिप देना चाहता हूँ कि आपको शुरू कैसे करना है। सबसे पहले जब आप कोई भी ट्रैक प्ले कर रहे हो और जब आप सेकंड ट्रैक प्ले कर रहे हो तो उसको आप जब सेट कर लोगे, आपका आपका ट्रैक जब सेट हो जाएगा, आपको सिर्फ उसका लोस कट करना, थोड़ा सा मिड और थोड़ा सा लोस इस तरह से आपको कट रखना है, इतना इतना कट रखना है। फिर जब आप ट्रैक प्ले करते हो आपको फेडर ऊपर लेना है, जैसे आपका फेडर ऊपर चला जाएगा फिर आपको यहाँ से थोड़ा सा लोस कट करना है धीरे धीरे, यहाँ से मिड्स कट करना है और यहाँ से आपको हाइस कट करना है। जैसे जैसे आप इसको कट करते जाएंगे तो ये सॉन्ग जो है वो धीरे धीरे फेड आउट होने लग जाएगा और ये ट्रैक जो है आपका सामने आ जाएगा। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आप ये सब करने के चक्कर में आप ये मत भूलिए कि जब आप ये ट्रैक प्ले कर रहे हो तो इसका सेकंड पार्ट नहीं आना चाहिए और इसका जब वोकल्स आने वाला है या फिर इसका जो सॉन्ग का मेन पार्ट आने वाला है उसके पहले आपको ये ट्रैक को नीचे लेना है। ऐसा नहीं हो कि आप इतना स्लोली स्लोली धीरे धीरे मिक्स करने के चक्कर में आपका इसका भी वोकल स्टार्ट हो गया और इसका भी वोकल स्टार्ट हो गया। तो जैसे आप देख सकते हो कि rekordbox में आपको पता चल जाता है कि आप यहाँ पर देखिए फॉल आने वाला है, तो ये फॉल आने से पहले आपको ये वाला ट्रैक जो है आपको सेकंड ट्रैक है वो प्ले करना है फॉल आने से पहले, नहीं तो क्या होगा इसका वोकल और इसका वोकल दोनों क्लैश होने लगेगा। तो ये चीज़ का आपका ध्यान रखना है कि आप स्लोली स्लोली धीरे धीरे करने के चक्कर में ऐसा ना हो कि दोनों सॉन्ग स्टार्ट हो जाए। जिस ये सॉन्ग स्टार्ट होने से पहले आपको इसको फेड आउट नीचे कर लेना है। तो और एक टिप मैं और एक, एक शॉर्ट टिप देना चाहूँगा, आप शुरू में आप क्या कर सकते हो, आप सिर्फ लोस के साथ खेल सकते हो और थोड़ा सा हाइस को आप कम रख सकते हो। लोस के साथ खेलो स्टार्टिंग में, फिर आप धीरे धीरे बढ़ाओ, फिर आप लोस को कम करो और लोस को बढ़ाओ और फिर धीरे धीरे आप फेडर नीचे ले सकते हो। शुरू में आप इस तरह से प्रैक्टिस कर सकते हो, फिर धीरे धीरे आप जो है आप जो ऊपर की फ्रीक्वेंसी है उसके साथ आप धीरे धीरे खेल सकते हो। और एक लास्ट टिप मैं आपको यहाँ पर देना चाहूँगा कि सबसे नीचे जो आप देखेंगे यहाँ पर जो आपका जो आ, ये बटन दो बटन दिया गया है, जो इफेक्ट्स का बटन दिया गया है, इस ये है आपका लो पास फिल्टर और हाई हाई पास फिल्टर। तो बेसिकली ये क्या कर रहा है, ये एक ही बटन में ये सारे फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल करता है। तो जब मैं इसको इस तरफ करूँगा तो क्या हो जाएगा, ये हाइज और मिड्स है वो कट हो जाएगा और सिर्फ लोज रह जाएगा। और जब मैं इसको यहाँ पर करूँगा तो यहाँ पर हाई पास फिल्टर, तो इसका मतलब लोज जो है वो कट हो जाएगा और हाइज और मिड्स और सिर्फ हाइज सुनाई देगा, मोस्टली हाई सुनाई देगा। तो आप धीरे धीरे जिस तरह से जाएंगे, मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ एक बार। तो इसको मैं लेफ्ट साइड लेता हूँ, अभी आपको सिर्फ लो सुनाई देगा। अभी मैं इसको इस तरफ घुमाता हूँ,
अभी यहाँ पर आपको सिर्फ हाई सुनाई देगा। तो ये भी एक टेक्निक है हम यूज़ करते हैं मिक्स करने के लिए। तो बेसिकली जब आप यहाँ पर जब आप ट्रैक मिक्स कर रहे हो तो आप इस तरह से ट्रैक को हाई पास फिल्टर से भी आप यूज़ कर सकते हो। ये देखिए, तो इस तरह से आप हाई पास फिल्टर या लो पास फिल्टर यूज़ करके भी आप मिक्स कर सकते हो, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको इस तरफ जो लो पास फिल्टर है उस, उस तरफ आपको जाना है, क्योंकि आप इस तरफ जाएंगे तो आपको मिड्स और हाइज है वो सुनाई देगा। तो इस तरह से आप जो है ईजिली दो ट्रैक को ब्लेंड कर सकते हो, मिक्स कर सकते हो। और ये टेक्निक आप कोई भी जॉनर में हो गया, बॉलीवुड हो गया, हिप हॉप हो गया, कोई भी जॉनर में, सब जॉनर में ये टेक्निक यूज़ होता है। तो आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिए। अगर आपको नहीं पता था, अगर आप कोशिश करें, आपको समझ में नहीं आता था कि इस चीज़ का क्या काम होता है, तो आप ज़रूर कोशिश कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। Practice makes you perfect. Hope आपको समझ में आया होगा कि eq किस तरह से काम करता है, eq का काम क्या होता है डीजेइंग में, और आपको उसको किस तरह से यूज़ करना है और कितना इंपॉर्टेंट है mixing में। तो बीट मैचिंग और mixing ये दोनों अलग है। होप आपको ये जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हुआ होगा। अगर आपको कोई भी कम डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करके पूछ सकते हो।
होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, बहुत ही हेल्पफुल हो जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आप नए हो, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे और मोटिवेशन मिलेगा और मैं और वीडियोस बनाते रहूँगा, वीडियोस बनाते रहूँगा। और अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। प्लस अगर आपको पर्सनली मुझसे बात करनी है तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो, ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आप मुझे डीएम कर सकते हो, वहाँ पर मैं मोस्टली सबको जवाब दे देता हूँ। तो अगर आपको चाहिए तो आप वहाँ पर भी मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं पर्सनली और वहाँ पर हम चैट कर। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरा टेलीग्राम पे भी एक चैनल है, तो आप वो चैनल, वो जो लिंक है मैं नीचे दे दूँगा, वो आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर मैं कुछ म्यूज़िक अपडेट्स डालते रहता हूँ, कुछ लिंक्स डालते रहता हूँ, बहुत लोगों को क्रैक्स चाहिए होती है तो वहाँ पर हम लोग मोस्टली थोड़ा बहुत शेयर करते हैं। तो अगर आप चाहते हैं वहाँ पर आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो उस चैनल को, और वहाँ पर भी हम छोटे-मोटे जो डिस्कशन है वो भी कर सकते हैं। और अगर आपको पर्सनली मेरे साथ डीजेइंग सीखना है, ऑनलाइन सीखना है, ऑफलाइन सीखना है, अगर आप मुंबई में हो तो ऑफलाइन क्लासेस मैं बहुत जल्दी स्टार्ट करने वाला हूँ। और अगर आपको ऑनलाइन सीखना है तो वो भी आप मुझे डीएम कर सकते हो, नीचे लिंक मिल जाएगा क्लासेस के लिए। आप मुझसे पर्सनली ये सारी चीज़ें जो है वो सीख सकते हो। ऑलरेडी बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे क्लासेस ज्वाइन कर, कर चुके हैं और बहुत अच्छा उनका इम्प्रूवमेंट भी हो चुका है और बहुत जल्दी दो महीने के अंदर मैंने उनको डीजेइंग जो है वो अच्छे से सिखा लिया। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा। और तब तक के लिए हम चलते हैं हमारे अगले वीडियो की तरफ। Bye bye.